पिना जादा नहीं हुआ है, मेरी घड़ी में 10 बचकर 1 घंटा 26 मिनट हुआ है, जादा टैम हुआ है को बाई, एक टैम तो जादा कुछ नहीं हुआ है, आज की रात में आपसे जादा बहादूर पी कोई नहीं हो सकता, आप कहेंगे वो कैसे, क्योंकि हदराद जब आम मोटे मोटे बजा सकते हैं, तो मुझे उम्मीद है कि आप छोटे छोटे भी बजा सकते हैं, आप कहेंगे वो कैसे, मेरी दस कितने मोटे होते हैं, वो आप बजा चुके हैं, ग्यार है तो उससे भी जादा मोटे होते हैं, वो भी आप बजा चुके हैं, बार है तो उससे भी बहुत हैं सिर्नाग मैं ति वंको बनाकर शहीद आज़म ने जगा दिये हैं मुकदर शहीद आज़म ने यजीधी हश्र में रब को जबाब क्या देंगे दिखाए जब अलीसियद अज़िए दिखाए जब अलीसियद आज़म ने आप मिम्बर नूर पर देख रहे हैं हिंदुस्तान की और बलके यू कहिए सौथ अफरीका की बहुँ अजीम शक्सियत जो आपके मुलके इंडिया शहर बरेली के मटकमल लाइन ने एक अजीम उशान आमदे रसूल कौनफरेंस के मिम्बर नूर पर जल्बा गर है जिनको दुनिया खतीब एहल सुन्नक, मुफक्र कौम मिल्नक, मुजाहिद इसलाम, खतीब सौथ अफरीका, हधरत अल्लामा, मुफ्ति गुफरान, कादरी, सौथ अफरीका, सुमा, रांपुरी वो मिम्बर नूर पर जल्बा गर है, आप उनकी हकानी इर्फानी तक्रीर सुनने के लिए बिल्कुल तयार हो जाई है हधरत की मौजूदगी में एक शेर सुन लिया, के दामने रहमत में मुजरिम को छुपाने का जबाब वो शेर जएम में रखे, सरकार आलाहत के भाई, उस्तादे जमन उल्लामा आहसन ने कहा था के डूंडा ही करे सदर कयामत के सुपाई, वो किस को मिले जो तेरे दामन में छुपा हो ये शेर जहर जहन में रखे, उस शेर सुने दामने रहमत में मुझरिम को छुपाने का जबाब मिल नहीं सकता नभी के बख्षिवाने का जबाब दामने रहमत में मुझरिम को छुपाने का जबाब मिल नहीं सकता नभी के बख्षिवाने का जबाब और मिल नहीं सकता नभी के बख्षिवाने का जबाब दामने रहमत में मुझरिम को चुपाने का जबाब मिल नहीं सकता नभी के बख्षवाने का जबाब और मिलकर सारे नजदी मिलकर एक मुरगी जिला सकते नहीं भूडते हो गौस के मुरदा जिलाने का जिला नहीं सारे नजदी मिलकर एक मुर्गी जिला सकते नहीं भूडते हो गोस के मुर्दा जिलाने का जवाब हदरत पैठे नजाने कम मुलाकाद हुई हदरत की मौझूदी मैं चार मिस्रे और सुनना चाहते हैं न इसा इजासद है अगर खोपड़ी नहीं भी हिलाते तो भी इजाज़त है मेरे लिए रही नहीं लिए क्योंकि मैं बोलने के लिए आया है। बलंद आवाद से कहें या रसूल ला और मचल के कहें या रसूल ला मका का वो सफर नूरे खुदा के साथ साथ किसकी हिम्मत है चले जो मुस्तफा के साथ साथ ला मका का वो सफर नूरे खुदा के साथ साथ किसकी हिम्मत है चले जो मुस्तफा के साथ साथ और प्यास की शिदत का जिसको कोई अंदाजा नही वो भला क्या चल सकेंगे कर्बला के साथ साथ प्यास की शिद्धत का जिसको कोई अन्दाजा नहीं वो भला क्या चल सकेंगे कर्बला के साथ साथ जब नभी का हुक्म होगा जाओ जिन्नत की तरफ हम नाद पढ़ते जाएंगे एहमन रजा के साथ हम नाद पढ़ते जाएंगे हम नात पढ़ते जाएंगे अहमद रजा के साथ साथ अब आईए हदरात बड़े अपोई हित्राम के साथ सौथ अफरीका की वो जीव शक्सियत जिसको दुनिया खतीब धीशान फसीह लिसान बली गुल बयान मेरे और आप के महमान खतीवे सौथ अफरीका हदरत अल्लामा मुफ्ती गुफरान रजा कादरी सौथ अफरीका सुम्मा रामपुरी आपकी खुश्वरत समातों के हवाले आईए हदरात हदरत के आने से कबल जोरदार इस्तिक्बाल हो जाए बलंद आवास के साथ इन मिस्रों के सान नारा लगाएं के अबू बंकर से पूछो सदाकत किसे कहते है और उमर फारू के आजम से पूछो अदालत किसे कहते है बास सची है तो बलंद आवास से कहें सुभानला अबू बंकर से पूछो सदाकत किसे कहते है अमर फारू के आजम से पूछो अदालत किसे कहते है उस्मान गनी से पूछो सखाबत किसे कहते है मौला अली से पूछो शुजाद किसे कहते है अम्यार इमाम हुसैन से पूछो शहादत किसे कहते है वो तो इजासन नहीं दी इमाम हुसैन ने उन्हें परना अबास बता देते कियामत किसे कहते हैं इस तिन बाह रहे नारे तबीर की जंकार के साथ जैसे सुनी हो पफ़ीर वैसा ही बोलेगा नारे तबीर नभी के नाम का परचम उठाओ वारबी आई अगर सुनी हो तो खुश्या मनाओ वारबी आई और नबी की आमद के तराने मरहबा सल्ले अला गूज उठे है और इसी शेर को रसूल अल्लाह का नारा लगाओ बार भी आई बलंद आवास से बोले नारे तक्वीर नारे रिसालत नारे घुसियत मसलक आला हदरत वैजाने हुजूर मुफ्तिया समेहिं आमद रसूल कॉनफरेंस सरजमीन अमट कमन लाइन बर इली शरीफ हदरत अल्लामा गुफ्रान अजा साही के बला नारे तक्वीर नारे रिसालत